Hello friends, INVESTFOREVER में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और इस वीडियो में बात करने वाले हैं AMIRO KA IPO। देखिए, AMIRO KA IPO होता क्या है उससे रिलेटेड काफ़ी बार हमने यहाँ पर डिस्कस करा है अलग अलग चीज़ें, और आपको बताया गया है कि एग्जैक्टली यहाँ पर AMIRO KA IPO क्यों कहा जाता है, किस लिए कहा जाता है, आ, कुछ आईपीओस को आ, उसका रीज़न क्या है, वो उसी चीज़ से रिलेटेड हम यहाँ पर आ, बात करने वाले हैं। दोबारा यहाँ पर देखिए, एक महीने पहले यहाँ पर बात करी थी AMIRO KA IPO, AMIRO KA IPO. ओके, यहाँ पर दो चार दिन पहले भी एक वीडियोस बनाई थी AMIRO KA IPO। तो AMIRO KA IPO से मतलब क्या है, AMIRO KA IPO क्या आ, अमीर ही ले सकते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, आ, कोई रिटेल इन्वेस्टर्स नहीं ले सकते। तो इसी चीज़ का रिप्लाई देने एज वेल एज उस IPO की DETAILS, आ, वो IPO है क्या, क्योंकि अभी तक आपने देखा होगा आदित्य बिरला के बारे में ही यहाँ पर बात हो रही है, आदित्य बिरला एएमसी का जो IPO आ रहा है। बट हम बात करते हैं एक और पर्टिकुलर IPO की जिस जो यहाँ पर मार्केट में लिस्ट होता हुआ नजर आ रहा है। तो उस कंपनी की सारी DETAILS एंड ऑल उससे रिलेटेड जानकारी लेंगे, AMIRO KA IPO होता क्या है वो जानकारी लेंगे, तो आपको एक आइडिया आएगा। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े और, और जाने कि एग्जैक्टली पूरी DETAILS क्या है, क्यों उसे क्या, क्या कहा जा, कहा जाता है, आ, आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल और आपका खुद का चैनल INVESTFOREVER इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि इस तरीके की वीडियोस आपको डेली बेसिस में मिलती रहे। और यहाँ पर कुछ वीडियोस यहाँ पर कल की डेट में बनाई गई है, जाके देखिए। यहाँ पर देखिए कंप्यूटर अरेंजमेंट में कैंप से रिलेटेड वीडियो बनाई गई थी, आज छह परसेंट भागा है। कुछ शेयर गिरते हुए दिखाई दिए, उससे रिलेटेड भी हम यहाँ पर बात करेंगे आ, आगे की वीडियोस में। तो स्टे ट्यून रहिए, चाहे सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, ऑल पे यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, शेयर करिए दूसरे लोग से, इस वीडियो को लाइक करिए दूसरे वीडियोस को। और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर को खुद की स्टडी करके यहाँ पर आपको पोजीशन लेनी है। तो हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। सबसे पहले हम जानेंगे किसका IPO। देखिए, एक कंपनी है Jainam Ferro Alloys India Limited. Okay, इसका एक IPO आता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ पर आज की डेट में पहला दिन था और दो दिन और भी यहाँ पर बचे हैं, उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। मींस थर्टीथ ऑफ, मतलब अगर हम बात करें थर्सडे तक आपकी लास्ट डेट है। तो हम अगर बात करें यहाँ पर आ, कुछ इस पर्टिकुलर कंपनी के बारे में तो आपको पता चलेगा। देखिए यहाँ पर ये आ, जो कंपनी है यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर सेक्टर्स में काम करती हुई नजर आती है। यहाँ पर देखिए Jainam uh, Ferro Alloys Limited is among India's leading manufacturer and exporter of niche value uh, added uh, ma- uh, manganese alloys. The company has emerged as a reputed uh, provider, uh, reputed provider of customized management, man, uh, sorry, manganese alloys to large and grow um, growing steel companies to the world over. तो आपने देखा ही है, देखिए किस तरीके से आ, हमारे यहाँ पर स्टील्स की आ, किस तरीके से डिमांड आई थी और किस तरीके से यहाँ पर प्रोडक्ट्स जितने भी स्टील के शेयर थे वो सब भागते हुए दिखाई दिए थे, शूट होते हुए दिखाई दिए थे। और आगे भी हमारे ये अगर बात करें आ, कुछ टाइम तक तो यहाँ पर ये शेयर भागते हुए और दिखाई दे सकते हैं। ओके, इसमें कोई डाउट नहीं है, जस्ट because यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, हमारे यहाँ पर इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पर भागने वाला है। एज वेल एज यहाँ पर यहाँ पर ये जो प्रोडक्ट्स है या काफी अच्छे प्रोडक्ट्स यहाँ पर ये कंपनी बनाती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस कंपनी के बारे में जाके और पढ़ सकते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में जान सकते हैं। ओके, यहाँ पर देखिए the company company is having submerge arc furnaces which is the basic infrastructure uh, for a ferro alloys industry, continue enhance our customers ability to deliver product. इस सब चीज़ों से रिलेटेड यहाँ पर इस कंपनी ने यहाँ पर अपने बारे में यहाँ पर दे रखा है। तो यहाँ पर अगर बात करें इनके प्रोडक्ट्स तो तीन चीज़ों में यहाँ कंपनी मैनेज करती हुई दिखाई देती है, ferro manganese, silicon manganese as well as यहाँ पर बात करें फेरो मैंगनीज स्लैग से रिलेटेड यहाँ पर प्रोडक्ट्स ये बनाती हुई दिखाई देती है। और इसके अलावा हम बात करें इस कंपनी के बारे में तो इनके क्लाइंट के बारे में जान लेते हैं कि इनके क्लाइंट क्या है, किस किस को ये यहाँ पर प्रोडक्ट देती हुई नजर आती है। इन द सेंस यहाँ पर ये आ, ये किस जो इनके ये प्रोडक्ट्स है फेरो मैंगनीज, सिलिकॉन मैंगनीज, ये किसे देती हुई नजर आती है। तो हम बात करते हैं यहाँ पर जितनी भी स्टील कंपनी है, जैसे कि टाटा स्टील हो गई, जेएसडब्ल्यू स्टील हो गई, जिंदल स्टील एंड कंपनी हो गई, ये जितनी भी ये कंपनीज है ना सबको ये सब इसके बड़े बड़े क्लाइंट है। तो इस यहाँ पर ये ओपन नहीं हो रहा है बट मैं यहाँ पर देख चुका हूँ। तो यहाँ पर ये बड़ी बड़ी कंपनी इसके क्या है, इसके सारे के सारे क्लाइंट्स है। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं इसके IPO की डिटेल से रिलेटेड। तो जैसे कि हम यहाँ पर देख चुके हैं किस चीज में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। Largely use in the steel industry में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। Company also generate revenue from its trading activity of manganese ore use as a raw material in the manufacture of ferro alloys, ये बता रखा है। The company derives the majority of its revenue from the ferro manganese. Ferro manganese से यहाँ पर ज्यादा पैसा आता हुआ दिखाई देता है इनका। The company has its registered office and manufacturing facility है रायपुर छत्तीसगढ़ में, इनके यहाँ पर head office and registered office है। इसके अलावा कंपनी की अगर बात करें तो देखिए आईएसओ क्वालिटी स्टैंडर्ड से ये यहाँ पर एफिलिएटेड है। एज वेल एज बात करें experience employees with technical expertise, ideal geographical location for easy access to uh, labor and uh, raw material supplier, focus on the long term relation with customer, strong experience management, वो जो सब चीज बताती है। प्रमोटर्स की बात करें, Archit Parekh and Aditya Parekh are the companies promoter. एक बार इनके बारे में आप जाके गूगल पे सर्च कर सकते हैं कि एक्चुअली वो the who are they. अगर बात करें हम और भी कुछ चीजों की तो यहाँ पर बात करते हैं फाइनेंशियल्स की। फाइनेंशियल्स की बात करें तो देखिए 2019, 2020, 2021 यहाँ पर मिलियंस एंड रुपीज में यहाँ पर इनके रेवेन्यू है। रेवेन्यू देखेंगे देखिए 1323, फिर उसके बाद 1223 से बाद 1025 मिलियंस एंड रुपीज यहाँ पर रेवेन्यू, मतलब यहाँ पर रेवेन्यू घटता हुआ नजर आ रहा है ईयरली बेसिस पे। बट अब बात करें प्रॉफिट की तो प्रॉफिट देखिए 28 मिलियन से रुपीस का प्रॉफिट, फिर 8 हुआ जो घटता हुआ दिखाई दिया, बट उसके बाद दोबारा देखिए तो यहाँ पर देखिए इस साल में ज़्यादा प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दे रहा है eight thirty one point one seven million से रुपीस का। तो कंपनी यहाँ पर अगर बात करें देखिए स्टील्स और उससे रिलेटेड जो मेटल से रिलेटेड शेयर्स हैं वो हमेशा जिगजैग मोशन में ही आपको चलते हुए दिखाई देंगे। तो यहाँ पर सीजनल सीजनल यहाँ पर शेयर्स भी कहा जाता है एक तरीके से इन्हें, तो इस चीज को भी आपको यहाँ पर ध्यान देना होगा। ऑब्जेक्ट ऑफ द इशू की अगर बात करें तो यहाँ पर इनका जो ऑब्जेक्टिव्स है वो, वो काफी अच्छा है। यहाँ पर देखिए मीट वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स, इन्हें कोई पैसे की जरूरत है इसलिए जनरल कॉर्पोरेट पर्पज इनको कुछ खर्चा एक्सपेंडिचर करना होगा और ऑफिस एक्सपेंस ऑफर एक्सपेंसेस यहाँ पर उसके लिए कंपनी यहाँ पर IPO लाती हुई दिखाई दे रही है। अब यहाँ पर बात करते हैं, देखिए JAINAM FERRO ALLOYS IPO DETAILS, जैसे कि यहाँ पर 28 मतलब आज के दिन यहाँ पर ओपन होता हुआ दिखाई दिया। 30 तारीख is the last date when you can apply for the IPO, तो 30 तारीख यहाँ पर लास्ट डेट है, तो इस चीज को याद रखिएगा। फिक्स प्राइस इशू IPO है, जैसे कि आपने देखा है बुक बिल्डिंग होता है, जैसे कि हमने यहाँ पर कल आदित्य बिरला एएमसी में देखा था, तो वहाँ पर क्या था, यहाँ पर वहाँ पर बुक बिल्डिंग था। बुक बिल्डिंग का मतलब क्या है, दो प्राइस होंगे IPO के, जैसे कि 690 था और 710 था, इस तरीके से था। तो यहाँ पर फिक्स प्राइस का मतलब है कितना, तो यहाँ पर सेवेंटी रुपीज पर शेयर के यहाँ से हिसाब से यहाँ पर ये शेयर यहाँ पर ट्रेड होता हुआ आपको दिखाई देगा, मतलब सेवेंटी रुपीज के हिसाब से ही आपको लेना पड़ेगा, वो फिक्स साइज है। फेस वैल्यू की बात करें, 10 का यहाँ पर फेस वैल्यू है। मार्केट लॉट की बात करें, देखिए यहाँ पर 2000 शेयर्स का एक लॉट यहाँ पर मिलता हुआ नजर आएगा और इसी वजह से इसे अमीरों का IPO कहा जाता है। ओके, मिनिमम और मैक्सिमम आप 2000 लॉट शेयर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। SME IPO होता क्या है उसके लिए मैं आई बटन पर लिंक दूंगा, तो उसे देखिएगा, तो SME IPO होता क्या है आपको एक आइडिया लगता हुआ दिखाई देगा। बाकी मार्केट लॉट यहाँ पर 2000 शेयर्स का है, 2000 शेयर्स का एक लॉट है और जिसके लिए आपको कितने पे करना होगा वो मैं आपको बताऊंगा। और यहाँ पर ये जो SME IPO JAINAM FERRO ALLOYS है ना, वो SME IPO है। SME IPO क्या होता है, स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस, मतलब छोटे जो छोटे व्यापारी होता है या छोटा बिजनेस होता है जिनका, या मीडियम बिजनेस होता है, उनके लिए ये IPO लाया जाता है ताकि वो मार्केट से इजीली पैसा उठा सके। ओके, तो अगर हम बात करें इशू साइज तो देखिए उन्नीस पॉइंट छह वन करोड़ का यहाँ पर, मतलब 20 करोड़ का भी नहीं कहेंगे, यहाँ पर आसपास का यहाँ पर इशू साइज है, जिसमें से फ्रेश इशू यहाँ पर one crore sorry thirteen lakh two two thousand के शेयर्स है। इसके अलावा one crore sorry fifteen lakh shares sorry हाँ फिफ्टीन लाख शेयर यहाँ पर ऑफर फॉर सेल के थ्रू आ रहे हैं, मतलब 10 करोड़ का ऑफर फॉर सेल, 9 करोड़ 11 लाख रुपए का यहाँ पर फ्रेश इशू यहाँ पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जैसे कि हमने यहाँ पर देख लिया, अट्ठाईस तारीख को यहाँ पर आज के दिन आता हुआ दिखाई दिया, 30 तारीख लास्ट डेट है। बेसिक ऑफ अलर्ट में मतलब अगर किसी को मिला होगा 5 तारीख को पता चल जाएगी, नहीं मिला होगा यहाँ पर 6 तारीख को यहाँ पर आपके पैसे इनिशिएट किए जाएंगे और क्रेडिट ऑफ शेयर्स और शेयर्स मिल गए होंगे 7 तारीख को आपके अकाउंट में आ जाएंगे डीमैट में। IPO की लिस्टिंग डेट की बात करें तो यहाँ पर 8 तारीख को यहाँ पर लिस्ट होता हुआ दिखाई देगा। तो JAINAM FERRO ALLOYS IPO lot size की बात करें, जो कि यहाँ पर एक लॉट है, एक लॉट कितने का है, दो सौ, दो शेयर्स का है, जिसकी कीमत क्या है, जिसकी कीमत है एक लाख चालीस हजार रुपए। एक लाख चालीस हजार। अब नॉर्मल आप IPO के लिए अप्लाई करते हैं, ओके, मेन बोर्ड IPO कहते हैं उन्हें, अगर आप अप्लाई करते हैं तो उसके लिए आपको केवल फिफ्टीन थाउजेंड या उससे कम ही यहाँ पर पे करना होता है। बट यहाँ पर बात करें इस IPO के लिए, इस IPO के लिए आपको वन लाख फोर्टी थाउजेंड देना पड़ता है, इसलिए इसे अमीरों का IPO कहा जाता है। अब बात करते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग अभी हंड्रेड परसेंट है, बट अगर बात करें एक बार IPO आ जाएगा उसके बाद इनकी होल्डिंग कितनी रह जाएगी, seventy three point four seven percent की होल्डिंग रह जाएगी। तो जो सेबी का रूल है वो भी यहाँ पर मीट होता हुआ दिखाई देगा। और अभी तक अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर पॉइंट नाइन एट टाइम्स यहाँ पर ये शेयर यहाँ IPO अप्लाई सॉरी सब्सक्राइब होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो public issue subscribe one point one six percent in the retail category, और इन द अगर हम बात करें इन द क्यूआईबी कैटेगरी की बात करें एंड यहाँ पर तो पॉइंट एट वन यहाँ पर होती हुई दिखाई दे रही है एनआईएस की तरफ से। तो यहाँ पर अगर हम यहाँ पर देखें इस पर्टिकुलर IPO से रिलेटेड, तो देखिए IPO जो बिजनेस है जो चल रहा है आजकल ऑलरेडी यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर नजर आ रहा है, रेवेन्यू भी यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आ रही है, बट थोड़ा जिगजैग मोशन में यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो आपको अप्लाई करना है, देखिए आपके पास अगर अच्छे खासे पैसे है, if you are like dealing in fifty lakh और फोर्टी लाख और one crore rupees in the market, okay, in that case you can go with that particular IPO, no doubt, okay. तो यहाँ पर स्मॉल IPO में ये होता है कि वो देखिए गिरना होता है तो बहुत ज़्यादा जबरदस्ती गिर भी सकते हो, और जब भागना होता है ना तो यही छोटी छोटी कंपनीज बड़ी बन जाती है, कभी ये टाटा को भी टक्कर देने लग जाए और यहाँ पर बड़े बड़े इसके क्लाइंट सही, तो इस चीज को भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। बट अगर हम बात करें थोड़ा लंबा वेट करना पड़ेगा, GMP यहाँ पर कुछ है नहीं, तो मेरे हिसाब से आपको अप्लाई नहीं करना चाहिए। जिसके पास थोड़े बहुत पैसे हैं, ओके, वो अलग अलग डिफरेंट अगर IPO में जाना ही है तो आदित्य बिरला एएमसी में चले जाइए, या दूसरे यहाँ पर आईपीओज आते हुए दिखाई देंगे। जो मेन बोर्ड IPO जहाँ पर केवल एक लॉट आपको फिफ्टीन थाउजेंड में मिलेगा, वो यहाँ पर जाते हुए दिखाई देते, क्योंकि यहाँ पर इस अगर आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे ना तो मोस्ट प्रोबेबली आपको ये अलॉटमेंट मिल ही जाएगी, नो डाउट है। तो इसमें कोई यहाँ पर चेंजेस वाली कोई बात ही नहीं है। तो अगर हम SME IPO क्या होता है, SME IPO small medium enterprises होता है, मतलब छोटे छोटे आईपीओ को पैसे चाहिए होते हैं कंपनीज को, तो वो SME IPO में आता है। तो यहाँ पर एनएससी SME पे ही लिस्ट होता हुआ है, आपको बीएसई एनएससी SME होगा या एनएससी SME होगा, तो यहाँ पर एनएससी SME, तो यहाँ पर एनएससी इसकी अगर बात करें रेगुलेटर होगा इस तर, एक तरीके से, और बाकी जो शेयर्स होते हैं मेन बोर्ड उसमें सेबी होता है। तो इस ये कुछ डिफरेंस होता है जो कि मैंने आपको SME IPO होता है क्या उसमें बता रखे है, तो जाके वीडियो चेकआउट कर लीजिएगा। बाकी इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, और कोई क्वेश्चन हो तो यहाँ पर आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। So thank you so much, God bless.